अगर आपका रंग सावला है तो 20 मिलक में आपका रंग निखर सकता है बहुत खास ब्यूटिय टिप आपको आगे बताऊंगी पहले आज की पहली प्रॉब्लम और उसका सिल्यूशन अगर आपकी शादी नहीं हो रही है तो इसके लिए मैं आपको एक सिल्यूशन नहीं साथ सल्यूशन बताऊंगी जी हां साथ फेरों को पूरा करने के लिए साथ सल्यूशन आप इन में से कम से कम चार कीजिए और फर्क देखिए पहला सल्यूशन तामबे का एक चकौर टुकडा एक स्क्वेर टुकडा जमीन में दबा दीजिए इससे सूर्य की बादा समाप्त हो जाएगी और जल्दी शादी हो जाएगी तूसरा उपाय हर साथेडे को शुफजी पर काले तिल चड़ै इससे शनी की बादा कि हो जाएगी कि तीसरा उपाय शरीवार को बहते पानी में नारियल भाएए इससे राहूँ की बादा दूर हो जाएगी चौथा उपाई ये है कि आपको एक तरफ से आठ मीठी रोटियां सेखनी है आठ मीठी रोटियां बेल के उसको सिरफ एकी साइट से सेखना है फिर इन रोटियों को आपको ब्राउन डॉग को खिला देना है और देखिए कमाल पांचवा उपाई साटर्डे को एक काला कपड़ा लीजिए इसमें साबुत उरत थोड़ा सा लोहा यानि की लोहे की कील काला तिल और साथ में साबुत डाल और साबुन हाथ दोने वाला साबुन बांदे फिर ये किसी गरीब को किसी जरुरत मंद को दान में दे दीजे और देखिए कमाल चलिए अब जानिए शादी कराने का छटा उपाई सिक्स्त उपाई ये है कि काले गोडे की नाल का छला लीजी और इसे राइट हैंड की मिडल फिंगर में पहनिए और साथवा उपाई है थरस्डे को पीला कपड़ा पहने और केले के पेड़ के नीचे आसन बिच्छाएं और जो मंत्र बता रही हूँ इस मंत्र की ग्यारा माला का जाब करें मंत्र है लिखिए कात यानी महा माय महायोगिन या देश्वरी नंध गोपसुतम देवी पतिम मे कुरू तेनमहा इस मंत्र को आपको साथ थर्स्दिस तक इस मंत्र की पूजा करनी है इधर ही केले के पेड़ की नीचे और यह आप शुकल पक्ष के फर्स थर्स्दिस से शुरू कर दीजे और देखिए इसका कमाल अगर मन बेचैन रहता है नींद कम आती है टेंशन में घेरे रहते हैं तो कुछ खास रंग के कपड़े पहनने से आपकी परिशानी दूर हो सकती है कौन सा है वो रंग आपको आगे बताऊंगी पहले खास प्यूटी टिप्स सावले रंग को निखारने के लिए कुछ खास चीज़ों का इस्तमाल करें पहली है कद्दू, पपीता, नीबू, पाइन आपल का जूस फिर क्या करें इन सब को निकाल कर इसमें शेहद मिला लिजे पैक त्यार कर लिजे अब इसे स्किन पर लगाईए करीब 20 मिन्स के बाद साफ पानी से धो लिजे सावली स्किन में इंस्टिंट निखार आएगा कहीं आपके आईब्रोस के बाल तो नहीं ज़र रहे या आपको जॉइंट्स में अचानक दर्द बढ़ गया है क्या अचानक खर्चा हो रहा है आलज भी पढ़ गया है ऐसा है तो आपका शनी खराब चल रहा है आज ही शनी को खुश करने का उपाई सीख लीजे ताकि सैटेडे को शनी देव की खृपा मल सके इसकी बात तो हम आगे करेंगे पहले रंगों को कैसे आप यूज करें यह हैरान करने वाली जानकारी बताती हूं कुछ खास रंगों की बात करती हूं जिनकों सुनकर आप हो जाएंगे हैरान क्या है रंगों का छुपाराज सबसे पहले बात करती हूं ब्लू कलर की यह कलर आपके मन को शांत रखता है जिनको mental depression है, stress है, उनको इस रंग से राहत मिलती है ब्लू कलर गुस्से को शांत करता है, आँखों को आराम पहुचाता है तो ब्लू कलर का इस्तमाल करें, सिर के ओपर, अपने सिर के ओपर, आप सकाफ बांध लीजे, क्याप पहन लीजे, इससे गुस्सा कम रहेगा, डिप्रेशन गायब होगा पिंक कलर, पिंक कलर कोमलता और इमोशन का पतीक है ये रंग को पसंद करने वाले लोग, दूसरों के मन के लिए बहुत जादा सेंसिटिव होते हैं, इनके मन में बहुत प्यार होता है तो अगर किसी के मन में आपके लिए नफरत है, या आप उसको प्यार में बदलना चाहते हैं, तो उसकी फोटोग्राफ को पिंक कलर में फोल्ड करकर, अपनी चेस्स से लगा कर रखिए येलो कलर, ये कलर खुश्यों का प्रतीक माना जाता है इस रंग को देखने से मन में रोश्णी फैलती है, इस रंग का माइन पर बहुत अच्छा एफेक्ट पड़ता है बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को ये कलर ठीक करता है, पूझा पार्ट में पीला रंग कितना शुब माना जाता है येलो कलर को अपने स्टडी देबर पे बिच्छाइए, अपने काम वाली जग़ा पे बिच्छाइए येलो की बजाए गोल्डन यूज कीजिए, ये रंग प्रॉस्परिटी के रंग है, आपको सडन ग्रोथ और सक्सेस देंगे अब हम बात करेंगे रेड कलर की, ये कलर प्यार का प्रतीक माना जाता है, ये कलर एकसाइटमेंट और साहस को दिखाता है, गुस्सा और खत्रा इस कलर से ही दिखता है तब ही देखिए न मा दुरगा को, मा लक्षमी को, जादातर देवियों को आप रेड कलर की आउटफिट्स में देखिए क्योंकि ये एंथूजियाजम का कलर है, एनरजी यानि की शक्ती का कलर है रेड कलर अपने डल डे पर पहनी है और देखिए आप कितना एनरजेटिक फिल करते हैं अब बात करते हैं ब्लाक कलर की ब्लाक कलर इंसॉम्निया, नीनादा, डर, अंधकार, अज्यानता और हिंसा का प्रतीख है ये लाल, नीले, हरे रंग का बेस कलर होता है बाकी सभी रंग में इन तीन कलर से मिलकर ही रंग बनते हैं तो साटेड़े को काले रंग के कपड़े पहनने से आपको बहुत फाइदा होता है आपका शनी बैलन्स हो जाता है इसलिए इस कलर को साटेड़े को ही यूज़ करें